हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A4 5G phone में अगर आपका battery jaldi khatam ho jata है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A4 5G phone है और इस फ़ोन में आपका battery जो होता है गाइस वो जल्दी जल्दी ख़त्म हो जा रहा है, अगर आपको battery बैकअप को बढ़ाना है, आप लोग चाहते हो आपका battery जल्दी ख़त्म ना हो, कैसे करेंगे आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बैटरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले ऊपर से स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर जितने भी ऑप्शन हैं जैसे कि मोबाइल डाटा, वाईफाई, ब्लूटूथ, उसके बाद हॉटस्पॉट होते हैं, नियर बाय शेयर होते हैं, इन सबको बंद करके रखना ही, नहीं तो आपका जो battery है गाइस वो ऑटोमेटिकली जल्दी जल्दी ख़त्म होता रहेगा। तो इन सब ऑप्शन को जो अगर ऑफ़ करेंगे तो आपका battery जो वो जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो इन सबको बंद कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पर होम स्क्रीन में आना है और अगर आपके फ़ोन में रिसेंट में ऐप चल रहे हैं इन सबको क्लोज़ कर देना है। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली ऐप्स अपडेट हो रहे हैं उसको बंद करना है, वो मेन चीज़ है गाइस। अगर आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में ऐप्स अपडेट होते रहेंगे तो आपका battery जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा, तो उसको बंद कर दीजिए। उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखा, आप लोग मेरे चैनल में जाके देख सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, आपके फ़ोन के सेटिंग्स में जाना होगा आपको और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। तो यहाँ पर से हम सेटिंग्स में जाएंगे और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा सा, नीचे एक ऑप्शन मिलेगा गाइस आपको बैटरी का, बैटरी एंड परफॉर्मेंस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस करंट मोड का। करंट मोड पे क्लिक करना और बैटरी सेवर को ऑन कर देना है। ऐसा कर दिया आपका जो battery है गाइस वो सेव होने लगेगा और battery जल्दी ख़त्म नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A4 5G phone में battery draining problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलता है कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।